दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं BREZZA LXI को लेके कि ब्रीजा में अगर आप LXI variant लेना चाहते हैं और अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि आपको CNG लेना चाहिए या फिर पेट्रोल लेना चाहिए, आप कंफ्यूज्ड हैं कि क्या आपकी रनिंग कॉस्ट उससे निकल पाएगी, कितने साल में निकलेगी, आपको एक सवा लाख रुपए एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो ये वीडियो होने वाली है आपके लिए। आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप उन दोनों वेरिएंट्स को अगर कंपेयर करोगे, यानी कि आप अगर LXI base variant लेना चाहते हो और आप पेट्रोल और CNG के बीच में कंफ्यूज हो, तो पूरा डिटेल्ड एनालिसिस करके और पूरी एक एक बात अंदर की मैं आपको खोद खोद के बताऊंगा कि भाई कैसे आपके लिए जो है कौन सा पर्टिकुलर वेरिएंट ज्यादा फायदे का सौदा होने वाला है। पैसे आपके हैं एक सवा लाख रुपए और मेरी हर वीडियो में यही कोशिश होती है कि भाई जो भी वीडियो मैं बनाऊं उसको कोई भी देखे तो उसको उसके जेब में पैसे बचें, यानी कि मैं उसको वो चीज, वो डायरेक्शन, वो जानकारी दूं जिससे कि वो एक सही गाड़ी को चूज कर पाए। तो वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि अगर हम BREZZA LXI की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर LXI variant आपका कितने रुपए का पड़ रहा है। और यहाँ पे मैंने ऑन रोड प्राइसेस लिए हैं क्योंकि एक्स शोरूम प्राइसेस जो हैं वो CNG के साथ कैलकुलेशन को जस्टिफाई नहीं कर पाते हैं। मैं रहता हूँ गुड़गांव में, गुड़गांव के प्राइसेस उठाए हैं मैंने, तो यहाँ पर नौ लाख अड़तीस हजार रुपए की आपकी गाड़ी ऑन रोड पड़ जाती है BREZZA LXI। ऊपर नीचे हो सकता है आपके स्टेट के हिसाब से, रेशो वही रहेगी, ठीक है, जो आपका डिफरेंस है वो उतना ही आएगा। और यहाँ पर अगर आप CNG को देखोगे LXI या CNG को, तो ये आपकी दस लाख पचपन हजार रुपए की पड़ती है। अब बात ये कर लेते हैं कि जब आपने दस लाख पचपन हजार रुपए दे दिए तो आपने कितना पैसा एक्स्ट्रा दिया, एक लाख सत्रह हजार रुपए। सबसे पहले मैं आपको एक सिंपल सी कैलकुलेशन करके दिखाता हूँ, पहले आप इसको समझो, उसके बाद में फिर आप ये समझने की कोशिश करना कि आपके लिए क्या बेहतर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक चार्ट बनाया है जिसमें मैंने इसमें इस गाड़ी का मैनुअल का माइलेज लिया है थर्टीन किलोमीटर पर लीटर का और CNG का लिया है बीस का। ये जो माइलेज है ये ओवरऑल आप लगा लो, highway, city, local, traffic, red light, फलाना दिमाग का सब कुछ लगा के मैंने ये माइलेज की फिगर्स को निकाला है, ठीक है। अब यहाँ पे जो कॉस्ट पर लीटर है ये आपकी 96.96 रुपीज है और ये आपकी CNG की कॉस्ट है 82.62 रुपीज। उसके हिसाब से मैनुअल में चलाने की जो कीमत आपको पड़ रही है इस गाड़ी की वो पड़ रही है सात रुपए पैंतालीस पैसा और CNG में चलाने की आपको जो कीमत पड़ रही है चार रुपए। और इस तरफ अगर आप देखोगे तो ये आपकी कॉस्ट है LXI नौ लाख अड़तीस हजार रुपए की है, LXI CNG दस लाख पचपन हजार रुपए की है और आपका जो डिफरेंस है वो एक लाख सत्रह हजार रुपए का है। अब यहाँ पे आपको CNG की गाड़ी और मैनुअल में आपको LXI जो चलाने में डिफरेंस आ रहा है पर किलोमीटर तीन रुपए बत्तीस पैसे का आ रहा है, ठीक है। अब कितने दिन में आपके ये जो एक लाख सत्रह हजार रुपए थे ये आपके वसूल होंगे, इसकी बात कर लेते हैं। तो ये मैंने कैलकुलेशन की है, यहाँ पर जब आप अपनी गाड़ी को पैंतीस हजार पाँच सौ किलोमीटर चला लोगे तो आपके एक लाख अट्ठारह हजार एक सौ चौबीस रुपए वसूल होंगे, यानी कि मोटा मोटा आपकी कॉस्ट वसूल हो जाएगी। अब पैंतीस हजार पाँच सौ किलोमीटर आपकी गाड़ी के कब चलेंगे? अब मान के चलो आपकी गाड़ी एक साल में दस हज़ार किलोमीटर चलती है, ठीक है? और दस हज़ार किलोमीटर के हिसाब से ये हो गए साढ़े तीन चार साल के आसपास मोटा मोटा साढ़े तीन साल के आसपास हो गया। आपने ये एक लाख सत्रह हज़ार रुपए जो आपने उस वक्त सीएनजी गाड़ी को लेने के लिए दिए शोरूम को, मान के चलो आपने अपनी जेब से गाड़ी ली, पूरी की पूरी, आपने जो एक लाख सत्रह हज़ार रुपए एक्स्ट्रा दिए, अगर आप वो बैंक में रखते तो वो पैसा आपका साढ़े तीन साल में एक साल में इंटरेस्ट देता आठ हज़ार एक सौ नब्बे रुपए। और अगर आप उसको कैलकुलेट करोगे तो आठ या चौबीस हज़ार रुपए के आसपास आपका वो आ चुका होता आपके अकाउंट में। वो चौबीस हज़ार रुपए जब आप एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपए से माइनस करोगे तो आपका डिफरेंस सिर्फ़ चौरानवे हज़ार रुपए का रह जाएगा। यानी कि आपको और एक दो साल लगेंगे उस कॉस्ट को पूरी तरीके से रिकवर करने के लिए। मोटा मोटा कहानी का मुद्दा क्या निकल के आता है? मुद्दा ये निकल के आता है कि अगर आपकी रनिंग दस हज़ार किलोमीटर पर ईयर है तो छह साल बाद, पाँच साल बाद, छह साल बाद आपकी जाके कॉस्ट पूरी तरीके से रिकवर होगी। क्योंकि अगर आप एक लाख रुपए अपने इन्वेस्ट कर दोगे तो पाँच साल में वो डेढ़ लाख रुपए हो जाएँगे आज की डेट में सात परसेंट के हिसाब से। और अगर आपने मान लिया, ये तो बात थी कि आपने अपनी जेब से पैसा दिया, अगर आपने मान लिया बैंक से लोन लिया है तो नौ परसेंट, आठ से नौ परसेंट के आसपास का जो आरओआई लगता है रेट ऑफ़ इंटरेस्ट, उसके हिसाब से नौ हज़ार रुपए साल उसमें आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, जो एक लाख सत्रह हज़ार रुपए आपने दिए हैं। तो आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। देखो, अगर पंद्रह से बीस हज़ार किलोमीटर आपकी गाड़ी चल रही है साल की तो ठीक है, तो आपकी कॉस्ट जल्दी रिकवर हो जाएगी, तीन साल के आसपास तक में रिकवर हो जानी चाहिए। नहीं तो दस हज़ार से कम चल रही है या दस हज़ार से बारह हज़ार चल रही है तो पेट्रोल को लेने में ही फ़ायदा है और सवा लाख रुपए को अपनी जेब में रखने में और इन्वेस्ट करने में फ़ायदा है। इसके अलावा भी कुछ नुकसान है सीएनजी गाड़ी के, वो भी मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहली तो ये कैलकुलेशन ही थी। दूसरा, आपकी सीएनजी की गाड़ी की हर चीज़ जब आप रिन्यू कराओगे, चाहे वो आपका इंश्योरेंस हो, चाहे वो आपकी एक्स वाई जी कुछ भी हो, वो आपकी महँगी पड़ेगी। सीएनजी गाड़ी की सर्विस जो है वो सात से आठ हज़ार किलोमीटर पे होती है, जबकि पेट्रोल की दस हज़ार किलोमीटर पे होती है, क्योंकि सीएनजी की गाड़ी में स्पार्क प्लग और इंजन ऑयल जो है वो ज़्यादा बर्न होता है एज कंपेयर टू पेट्रोल का, तो उसकी वियर एंड टीयर जो है वो ज़्यादा होती है। तो इस बात को भी ध्यान में रखना कि यहाँ पर सर्विस जल्दी होती है। सीएनजी की गाड़ी में हमेशा देखो एक मेंटेलिटी तो होती है कि लीक का खतरा बना रहता है, तो यहाँ पर ये भी दिमाग में एक डर रहता है कि भाई कंपनी वैसे सब कुछ करके देती है, सारे सेफ्टी प्रिकॉशंस रहते हैं, लेकिन हमने सुना तो हुआ ही है कि भाई सीएनजी की गाड़ी में आग वगैरह लग जाती है, तो इस चीज का जो है डर हमेशा लगा रहता है। बूट स्पेस आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, आधी जगह में सिलेंडर आ जाता है, आधी जगह आपके पास मिलती है। पेट्रोल की लोगे पूरी की पूरी जगह आपको साढ़े तीन सौ सवा तीन सौ लीटर जो आती है आपको देखने को मिलेगी। पावर आउटपुट गाड़ी का लो हो जाता है, जहाँ आपको 103 बीएचपी मिल रहा था वहाँ पर ये गाड़ी आपको 87 बीएचपी पे ले आएगी, और जहाँ आपको 136.8 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिल रहा था वहाँ पर इसमें 121.5 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिलेगा। तो पावर आउटपुट भी गाड़ी का जो है वो कम हो जाता है। उसके अलावा गर्मियों में एसी की परफॉर्मेंस भी सफर करती है, क्योंकि जब गाड़ी के अंदर पावर और टॉर्क की कमी होती है तो उसी हिसाब से जो है वो एसी भी परफॉर्म करता है, तो एसी की परफॉर्मेंस में भी एक डिप आपको देखने को मिल जाता है। उसके अलावा आपकी गाड़ी के अंदर एक अननेसेसरी वेट जो है वो ऐड हो जाता है, जो कि हमेशा आपकी गाड़ी के साथ ट्रेवल करता है। साठ लीटर्स का सिलेंडर हो गया, साठ किलो का सिलेंडर हो गया, उसके अलावा सीएनजी का सारा इक्विपमेंट लगा लो, सौ किलो के आसपास का आपका एडेड वेट जो है वो गाड़ी में हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा एक समस्या और है वो ये कि जैसे मान लिया आप फैमिली के साथ कहीं पे जा रहे हो और आपको सीएनजी भरवानी है, आपको सीएनजी स्टेशन पर जाकर उतरना पड़ेगा अपनी गाड़ी से। वो थोड़ा सा जो है वो एक डिस्कम्फर्ट क्रिएट करता है कि आप जा रहे हो, आपको सबको उतरना पड़ रहा है और फिर उसको सीएनजी को रिफिल करवाना पड़ रहा है, तो ये थोड़ा सा एक डिस्कम्फर्ट वाली बात हो जाती है। ये कुछ सारी बातें थी जिस वजह से आप एक सीएनजी गाड़ी की जगह पेट्रोल गाड़ी ले सकते हो अगर आपकी रनिंग दस हजार से बारह हजार किलोमीटर के अंदर है। नहीं तो आप जो है बेशक सीएनजी वाली गाड़ी के साथ में LXI के साथ में जा सकते हो और एक म्यूजिक सिस्टम वगैरह लगा के उसको चला सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। अगर आपके मन में भी कोई डाउट है इसके अलावा तो इस तरीके की मैंने कई सारी वीडियोस बनाई है, आप उनको भी जाकर रेफर कर सकते हो और देख सकते हो, आपको उससे काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। इस तरीके की वीडियोस को देखने के लिए जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपका कोई दोस्त, फैमिली में रिश्तेदार या फिर कोई भी जो है सीएनजी गाड़ी लेने का प्लान कर रहा है तो उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए ताकि उनको ये रियल लाइफ कैलकुलेशन समझ में आ सके। Thank you so much for watching the video. Bye bye, take care of yourself and remember दोस्तों, always drive safe. Bye bye.